नमस्कार सिल्क टीवी देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ बिकास कुमार आईए करते हैं खबरों की शुरुआत सबसे पहले नजर डालते हैं आज के हेडलाइन्स पर हेडलाइन्स स्पॉंसरेट बाया फागलपूर सीटी डबलपर एडीजी ने वीडियो कॉन्फिरेंसिंग के माधियम से विधी वेवस्था के लिए जानकारी क्राइम कंट्रोल पर हुई चर्चा जलसनरक्षन को लेकर नगर निगम में हुई बैठक बढ़ते जलसंकट को देखते हुए जलस्रोत को विक्सित करने पर हुई चर्चा श्राबणी मेला की तयारी को लेकर बाका डीम और स्पी ने कामरी आपदक का किया निरिक्षंद यू दस्तर पर करको करने के दिये निर्देश एससपी कारियाले में क्राइम मीटिंग का हुए आयो जन्परार अप्राधियों की ग्रपतारी के दिये निर्देश और 16 जुन से शुरू होगी लौकी परिक्षा कादाचार मुद्परिक्षा विश्विद्याले प्रशाशन के लिए होगी चुनवती और अब खबरें विश्तार से बिहार के ADG हेड़क्वार ने वुद्वार को विडियो कॉनफरेंसिंग कर सभी जौन के IG एवं रेंज डियाईज से विधी व्यवस्था एवं पेंडिंग केस की जानकारी ली भागलपूर के NIC में विडियो कॉनफरेंसिंग के दोरान जोनल आईजी विनोत कुमार एवं डियाईजी विकास वैभव से एडिजी ने विधी व्यवस्था समेत कई बिंदों पर जानकारी ली और अपराधियों पर अपराधि घटनाओं पर नियंतरन करने को लेकर कई दिशानिर देश दिये भागलपूर नगर निगम सवागार में बुद्दवार को जल सनरक्षन को लेकर महापौर सीमा सा की अध्यक्षता में बैठक का आयोजन किया गया शहर के जलाशयों, तलावों एवं विभिन परकार के जल स्रोतों का पता कर जल सनरक्षन करने और जल संकट दूर करने पर विश्तार पुर्वक्चर चाहुई बढ़ते जल संकट के कारण भागलपूर समे देश भर में भिशन जल संकट उत्पन हो गया है जल संकट से निवटने के लिए सरकार के माध्यम से परियास तेश कर दिया गया है जल संसाधनों को विक्सित करने को लेकर उपनगर आयूक्त डिएफो दिल्ली से आय विशेशग्यों के अलावा कई एंजीओ के परतिनीधी और नगर निगम के पारसदों ने जल संरक्षन से संबंदित कई सुझाओ दिये दिल्ली से आय प्रोफेसर मिनाक्षी दुवे ने कहा कि जलाशयों का मैप बना कर विज्ञानिक तरीके से जाच कर गुणवत्ता का पता लगाने की जरूरत है ताकि लोगों के लिए लाबकारी होसके महापौर सीमा सा ने कहा कि भारत सरकार द्वारा जल संरक्षन के लिए चलाई जा रही योजनाओं का लाव लेने की जरूरत है सभी को मिलकर पानी बचाने का उपाय करना होगा जबकि पूर्व उप महापौर डॉक्टर प्रिती शेखर ने कहा कि जल संकट के कई कारण है और इस पर मन्थन कर वाटर लेवल बढ़ाने एवं जलासरों को अती करमन मुक्त कर जल संकट्षन की जरूरत है बैठक में उपनगर आयुक्त S.V. वर्मा, परभू चंद्रियादव, जिलावन पदाधिकारी S. सुधाकर, दिल्ली से आए कई विसेशग NGO के परतिनिधी और पार्शद मजूद थे अमामी गंगे के तरफ से ये शेहर के जो जलाशे हैं उनका अध्यान में कर रहे हैं और इस अध्यान के आधार पे हमें एक मारदर्शिका बनानी है जो शेहर के अंदर जलाशे हैं उनके संरक्षन के लिए तो भागलपूर शेहर को पाइलेट स्टडी के तरह लिया गया है और आज की बैठक हमारे लिए बहुत महतोपूर्ण की कि यहां के जो पार्शद हैं और यहां के लोग हैं उनके विचार और उनके सुझाव हमें इकठा करने में तो हमें बहुत ही सरयोग मिला है जल सकते में भाग के द्वारा सारे नगर निकायों के अंतरकर जितने भी वाटर बॉडिज हैं असलन पॉंड्स हैं या फिर और भी कोई वाटर बॉडिज है तो उसको संदक्षित करने के लिए इस डिपार्टमेंट की कवायत चल रही है उस एक्रमें आज भागलपूर न जो कि जो अपने आप में बहुत महत्पूर्ण है लेकिन उसके या तो सुरोध सुख रहे हैं या जो कुछ है थोड़े बहुत तो इनक्रोच्मेंट के सिकार हो रहे हैं तो उस पर भी ध्यान देने के आफशकता है सरावणी मेला को लेकर बाका छेतर के कामरियापत का वुद्वार को डियम कुंदन कुमार एवं स्पी अरविंद कुमार गुपता सभी विवाग के अधिकारियों के साथ जाय जालेने पहुचे डीम ने मेला छेतर में अधूरी तैयारी को लेकर संबंदित विभाग के अधिकारियों को जम कर फटकार लगाते हुए तीन दिनों के अंदर कारे पूरा करने का निर्देश दिया डीम ने कामरियापत में सफाई विवस्था दुरूस्त रखने और दुकाउनों के आगे डश्ट वीन लगाने का निर्देश देते हुए कामरियापत में तीखे मोड के समीप सूचना पट लगाने का निर्देश दिया DM ने सभी विभाग के अधिकारियों को युद अस्तर पर कारिकर मेला की तैयारी पूरी क्रने का निर्देश दिया है वहीं S.P. अरबिंद कुमार गुपता ने मेला छेतर में सुरक्षा व्यवस्था को लेकर थाना परवारी को कई दिशा निर्देश दिये भागलपूर S.P. कारियाले में बुद्दवार को S.P. आशिश भारती ने मन्थली क्राइम मिटिंग की क्राइम मिटिंग में S.P. ने जिले के सभी DSP एवं थाना ध्यक्षों से विधी विवस्था एवं लंबित कॉंडों से संबंदित जानकारी ली और छेतर में बढ़ रहे अपराधी घटनाओं पर रोक लगाने का निर्देश दिया S.P. ने फरार अपराधियों, अफराध नियंतरण एवं लंबित कॉंडों को लेकर कई थाना ध्यक्षों की जम कर कलास लगाई और रात्री गस्ती तेज करने और हर हाल में अपराधियों को सलाखों के पीछे भेजने की बात कही दिलकामाजी भागलपूर विश्विद्याले में 16 जुलाई से 3 और 5 वर्सिये लौ की परिक्षा शुरू होगी इस बार लौ परिक्षा के लिए केंद्रा धिक्षक प्रोफेसर राम प्रवेश शिंग को बनाया गया है वहीं लौ की परिक्षा कदाचार मुक्त कराना केंद्रा धिक्षक से लेकर विश्विद्याले प्रशाशन के लिए चुनोती बनी हुई है शांती पूर्ण लोव परिक्षा संचालन के लिए प्रोफेसर राम प्रवेश शिंग ने बहु उद्धिस्य प्रशाल में CCTV केमरे लगाने और रेफ जवानों की तैनाथी करने की मांग की है केंद्रा धिक्षक ने कहा कि वर्स 2018 की परिक्षा में कदाचार के आरूप में निश्कातिस छात्रों ने जम कर हंगामा किया था इसलिए दंडा धिकारी के साथ रेफ जवानों की मांग की गई है केंद्रा धिक्षक के रूप में जब मुझे पत्र मिला तो मैं इस पत्र के साथ अपने मानियक कुलपती परिक्षान यंत्रक को पुर्व घटनाओं का जिक्र करते हुए मैंने बताया कि मल्टी पर्पस हॉल में परिक्षा लेने में क्या कठनाई है चुकि चारों तरफ से खुला हुआ है हॉल रहने के कारण उपर के छात्रों को अगर एक्सपिल्ड किया जाता है कदाजार के आरोप में तो उसके सपोर्ट में नीचे के छात्रों उपर चले जाते हैं और हंगामा ज़ादा होने लगता है कि एक ही जगा छात्र जो है जमा कि आप या राज भवन भी अस्टपस्ट रूप से देख पाए कि भागलपूर विस्विध्याले तिलकामाजी भालपूर स्विध्याले निस्पक्ष और कदाचार मुत्थ परिक्षाएं ले रहा है इसके लिए विस्विध्याले प्रसासनने भी तरह के शहयों का स्वासन द रखा जाएगा कि छात्र बहतर माहोल में अपनी परिच्छा दे सके। रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए आप बने रहे हैं सिल्क टीवी के साथ। रुकते हैं से ब्रेक के लिए परिच्छा दे सके लिए रहे हैं सिल्क टीवी के लिए बने परिच्छा दे साथ। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है आप देख रहे हैं सिल्क टीवी भागलपूर सीयस कमपाउंड समय शहर के विविन जगहों पर बुद्धवार को वन विभाग की ओर से सूखे फेड़ों की कटाई की गई पिछले दिनों तेज आंधी वारिश के कारण गिरे पेड़ों को जिला प्रशाशन के निर्देश पर वन विभाग द्वारा कटवाया जा रहा है गौर्वतलव हो की तेज आंधी के कारण सूखे एवं कमजोर हुच के पेड़ों के साथ कई हरे पेड़ भी गिरे थे जिससे की विजली के तार एवं कई वहन छती ग्रस्त हो गए थे शहर के कई जगों पर पेड़ गिरने से आवागमन ठफ हो गया था विजली के तार से गिरे होने के कारण वन विभाग को पेड़ों की कटाई में काफी मशक्कत करनी पड़ रही है विभाग को कई बार सूचना देने के वावजूद तार को विवस्थित नहीं किया गया जिलावन पदादीकारी S. सुधाकर ने कहा कि आंधी बारिश की आशांका को देखते हुए जगा-जगा कमजोर एवं सुखे पेड़ों को चिन्नित कर कटवाया जाएगा पेड़ जो है सुखने का कारण बहुत हो सकता है तो जगा-जगा-जगा-जगा-जगा-जगा-जगा-जगा-जगा-जगा-जगा-जगा-जगा-जगा-जगा-जगा-जगा-जगा-जगा-जगा-जगा-जगा-जगा-जगा-जगा-जगा-जगा-जगा-जगा-जगा- मंगलवार की देर रात नशे में हंगामा कर रहे तीन यूबग को पुलीस ने गरपतार कर लिया दरसल नाथनगर थाना छेतर के पुरानी सराय महले में गश्ती के दोरान पुलीस ने शराब के नशे में हंगामा कर रहे यूबग को गरपतार कर लिया वहीं मदू सूधन पूर्थाना पुलीस ने शराब के नशे में दो यूवक का ब्रेथ एनलाइजर मसीन से जांच की जिसमें सराब पिने की पुष्टी हुई पकड़े के शराबी यूवक की पहचान पुरानी सराय निवासी सुमीत कुमार एवं मदू सूधन पूर्थाना छेतर के सिकेस कुमार और कृष्णा कुमार के रूप में हुई है कहलगाओं के रामाशी में अवज सम्वंद को लेकर मा और बेटी ने अपने प्रेमी के साथ मिलकर पती को मौत के घाट उतार दिया इस जगन ने घटना को अंजाम देने के बाद मा और बेटी ने अपना जुर्म सुईकार कर लिया है कहलगाओं डियसपी मनुज कुमार सुधान सुनेक सनहुला थाने में मा बेटी से गहन पूछताच की इसके बाद डियसपी पुलीस वल के साथ घटना अस्थल पहुचे और वारीकी से जांच की इस दोरान पुलीस ने हत्या में प्रियुक्त धारदार हतियार और खून से सने कपड़े घटना स्थल से बरामत किया है डियसपी ने कहा कि घटना में शामिल प्रेमी दिनेश यादव की तलाश में चापे मारी की जा रही है जल्द ही गिरपतार कर लिया जाएगा लोधीपूर थाना छेतर के लोधीपूर खुर्दगों के समीप 30 जून की राद सवोर के सुदामा कुमार से हत्यार बंद अफराधियों ने लूट पाट की घटना को अंजाम दिया था पुलीस ने घटना का उद्वेधन करते हुए कांड में शामिल दो अफराधी को लूटे गए समान के साथ गिरपतार कर लिया है वरिये पुलीस अधिक्छक आशिश भारती ने प्रेस कॉन्फरेंस कर मामले की जानकारी देते हुए कहा कि घटना के उद्वेधन के लिए डिये स्पी लौ एंड और निशार आहमद के नेतुरित में पुलीस टीम का गठन किया गया था जिसके बाद तकनीकी अनुसंधान के अधार पर विकनपूर निवासी मुहमद लकी और मुहमद सारुप को गिरफतार किया गया है पकड़े के आरोपी के पास से लूटा गया मोवाईल और हेलमेट वरामद हुआ है SSP ने कहा कि दोनों आरोपी का अपराधिक इतिहास रहा है फिरित के द्वारा जब थाना पर आवेदन दिया गया तो उसके बाद लोधिपूर थाना के द्वारा कांट संखे 115 अबलिक 19 दर्ज करके अनुसंधान प्राराम किया गया इस मामले के त्वरित उतवेदन तथा गिरफ्तारी और ब्रांदरी के लिए DSP लॉंड ओडर की नितित्म में विशेश्टिम पर गठन किया गया था जिसके द्वारा इस मामले में त्वरित कारवाई करते हुए दो अपराधियों को गिरफ्तार किया गया है जिसका नाम है मुहमद लक्की जो की साख्चक थाना च्चतर का रहने वाला है और साथी साथ मुहमद सारुक वो भी साख्चक थाना च्चतर का रहने वाला है अतिति व्याख्याता अभियर्थी अंसन पर बैठ गे बुद्धबार को अभियर्थी डॉक्टर कपील देव मंडल डॉक्टर सत्य जीत कुमार और डॉक्टर विनेभार्ती अंसन पर बैठे रहे अभ्यर्थी कपिल्दे मंडल ने कहा कि गेश्ट शिक्षक वहाली को लेकर विश्विद्याले प्रशासन टालमटोल कर रहा है। बजट में भी इसको सामिल किया गया है 200 को उसके बावजूद भी यह कभी 128 का अभी 51 का अभी 6 का यह निकालते निकालते आज भी उस 200 को पुरा नहीं कर पाया है। और अंत में चलते चलते एक वार फिर नजर डालते हैं आज के हेडलाइन्स पर। एडीजी ने वीडियो कॉन्फिरेंसिंग के माधियम से विधी वेवस्था के लिए जानकारी क्राइम कंट्रोल पर हुई चर्चा जलसन रक्षन को लेकर नगर निगम में हुई बैठक बढ़ते जलसंकट को देखते हुए जलस्रोत को विक्सित करने पर हुई चर्चा श्रावणी मेला की तैयारी को लेकर बाका डियम और स्पी ने कामरी आपतका किया निरिक्षन यू दस्तर पर कारक करने के दिये निर्देश स्पी कारियाले में क्राइम मिटिंग का हुआ आयो जन्फरार अप्राधियों की ग्रफतारी के दिये निर्देश और 16 जुन से शुरू होगी लौकी परिक्षा कादाचार मुद्ध परिक्षा विश्विद्याले प्रशाशन के लिए होगी चुनवती फिलाल इस बुलेटिन में इतना ही आप बने रहे है सिल्क टीवी के साथ तब तक के लिए नमस्कार